क्रोना वाइरस को लेकर भारा सरकार निजाये से महामारी घोशित क्या है महिमत प्रदेश सरकार निकत इस मार्ज तक स्कूल की चुटी घोशित कर दी है जिला प्रशासन द्वारा लगातार इसकी तैयारी के उपर नजर रखी जा रही है सुमवार को इंदौर कलेक्टर लोकिस जातव ने टी बी अस्पताल हज हाउस सहीत नीजी अस्पतालों का दौरा किया वहीं कोरोना वायरस को लेकर स्वास विभाग द्वारा की जा रही तैयारी का आज कलेक्टर लोकिस जातव ने निरिक्शन किया और हज हाउस को इंदौर का आईसोलेशन वार्ड भी बनाने का विचार किया जा रहा है इंदौर कलेक्टर लोकेश जाटरफ ने बताये कि इंदौर जुले में अभी तक 15 लोगों के कोरोना वाइरस को लेकर सेंपल लिए गए हैं जिसमें 14 लोगों की रिपोर्ट निगेटिव आई है वहीं एक मरीज की रिपोर्ट आना बाकी है इंदौर कलेक्टर ने इस दौरान लोगों से कोरोना वाइरस को लेकर अपील करते हुए कहा कि इसको लेकर साफधानी बरतें और भीड भाड़ वाले इलाकों में जाने से बचें और सर्दी खासी होने पर नजदी की डॉक्टर को तुरंत दिखाए कोरोना वाइरस के संक्रमन अगर कोई आता है तो उसके जो प्रारंबिक तैयारी के लिए हम लोगों ने अभी चार-पार साइड्स देखे हैं सबसे पहले MR TV है और फिर हज हाउस भी अवराज हम लोग ने निरेशन किया है इसके अलावा हुकुम चंपॉली क्लीनिक है वहां भी हम लोग ने देखा है इसके अतरिक्त स्रीपुर शेत्र में एक राइवेट हॉस्पिटल है वह भी हम लोग उसको वेबस्ता है जिसमें से पंदरा की रिपोर्ट नेगेटिव आई है एक की रिपोर्ट नेगेटिव अबेटेड है अब टारभी तयारियों के लिए हम लोग अभी अवेरनेस जो आईसी कैम्पेन उसको और थोड़ा मस्बूत करने के आवशकता है और वरतमान में शहर में जितने भी शा के ना जाएं जहां पर बहुत जादा क्राउडेड हो जहां पर इंफेक्शन होने का खतरा हो एक शोशल डिस्टेंसिंग का जो मैसेज है उसको हम सब को फॉलो करना चाहिए और जितने भी प्रिकॉशन्स एडवाईजरी जारी हुई है सभी पालन करें